अजय के लिए सबी रूट यह कि अजय को इतनी कड़क में नहीं से लेकियार अजय को पूजय को पाराइब मुझे लगता है यह रोजा हर किसी की जिवन वह कुछ जादा दुख्ट में कुछ इतनी परिक्षा जर्फा कर उपर बाला लेता है, एक मेना 47 डिक्री में अगर हम भरुजा रखते हैं, मुझे लगता है हर किसी की दुआ है इस बार परिक्षा रखते हैं, पर सभी को दिल से बहुत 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 एत की मुबारा है अब जाए अपने लगता कि जो हमारी बहारत के सांस्कृति है, वो अदलब दूब तहवार है ते, एक बुसरे के साथ में इनका मनाते हैं, इतनी ही कैसे तहवार है मुझे लगता है हम तो सिर्फ नाम दिया है अलग-अलग समाज और शरीर और हमारे शरीरों में जो फून है, वो एक ही अलग का है तो मुझे लगता है हम सरफ अलग-अलग नाम से तैवार मनाते हैं, पर इंसान सभी एक समाज के हैं, तो सब मिल जुल के ही मनाने चाहिए, क्योंकि हमारे साथ यहाँ पर अगर आप देखे ने, तो सभी समाज शबीत और मुझे मानने वाले हैं, मुझे लगता है मेरे लिए म मेरा एक समाज है वो इंसानियत, और मैं सरफ इंसानियत के लिए एक काम करते हूँ और अलगा इंसानियत के लिए याए कम करते हूँ. से लिए बैने में रोजा्वित्र खुलात będę सब्सक्राई कर देला को सब्सक्राइड कर प्रिश्य कारे निद्व सब्सक्राइब ग्रेसे हैं उन्होंने जो एक मेना पुरी परिश्टम के साथ रोजा किया है। सही माइने में एक अल्ला के पास सभी के खुशयली के लिए, सभी के लिए, भविष्चा के लिए, सभी की शांती के लिए, जो दुआ हैं मांग रहे हैं। सभी को एक शुपा में देता हूँ, कि आने वारे एक दिन पादी अभी इद है, और जो एक महने से परिश्रम के साथ, सभी लोग दुगा मांग रहे हैं, सभी अपने उपास करके उपर आले को अल्ला को सभी के गुशा लेकर जो मांगा है, वो इद मुभारक देट पे सभी क इद के गुबारक देट पे रोजा खतम देट और सभी घरगर में वक्चे से लेके उप्टूप से लेके युवा सभी इद मनाएंगे, और इद हमारे देश का एक इवाली जैसात हवार रहता है, और मैं समझता हूँ, सभी लोग पुशियाली से इद मनाएंगे, कले भी ल इद की बहुत सारी शुप कामना है, मेरे सभी मुस्लिम भाईयों को, बहनों को, बड़ों को, बजर्गों को, बच्चों को, इद एक ऐसा खुशाली का माहूल है, कि उसमें आप सब के जिन्दगी में खुशाली आए, सुख शान्ती आए और ये ऐसा पर्व है, कि जैसे हिंदु भाईयों में दिवाली मना ही जाती है, वैसे ईद मना ही जाती है तो यही भाईचारा अमन और शान्ती हमारे देश में बना रहे हमारे आमरावती करों को भी शुब कामना है और आपने जिस लगन से ये रोजे रखे है, रमजान अभी रमजान के रोजे रखे है तो यह विधर्ब जो है हमारा, सबसे ज़्यादा टेंपरेचर दापमान विधर्ब में जा रहा है वो लोग बेहाल हो गए 47 डिगरी से, पानी पानी के लिए तरस गए हमारे आमरावती में भी पानी की किल्लत हो रही है कई जगे मैं जान रहा हूं लोगों को दिक्कट जा रही है, इसके बावजूद छोटे बच्चे भी रोजे रख रहे है, बड़े बुजर्ब भी रख रहे है मैं उनको भी मेरी तरफ से आदाप विधर्ब खबर नामा के इस सारे दर्शों को मेरा आदाप इस वर्ष का जो हमारा रम्दान का महिना ऐसे तबती गर्मी में आया है दोस्तों पर इस तबती गर्मी में जिस शिद्द के साथ हमने रोजे रखे हैं और अल्ला ने जो आमें कामया भी दिये हैं यह बस उसका ही आशिरवाद है दोस्तों अल्ला आप सब को खुश रखे और सब के जिस तरह से रोजे कामया हुए मैं अल्ला इश्वर से ये वेंदी करता हूँ कि हर मेरा मुस्लिम भाई खुश रहे और जो भी इस साल उनको तकलीफे पहुँची है राजितिक दोर पर या किस दोर पर दुप पहुचा है उसे निज करता हूँ और ये सब के लिए नहीं खुशिया नहीं उमंग नहीं तरोताजा जिन्दगी लिया है और हमारे भारत जिन्दा भारत को जिन्दाबाद रखे भारत का एकता अकंड़ता को जिन्दाबाद रखे हम यहां पर हजारों सालों से रह रहे हैं भारत देश हम सब का ह एकता बनी रहे, प्यार मुबबत से रहे, बस अल्ला इशुर से यही हम कामना करते हैं, एक बार फिर मैं पूर्शुत्तम हरवानी हमारे सभी भाईयों को ईद की बहुत-बहुत मुबारत बात देखा हूं।